दोस्तों अगर आप भी Rohit शर्मा को एक शानदार कप्तान मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों टी ट्वेंटी में शर्मनाक प्रदर्शन करने के बाद विराट कोहली से उनकी वनडे कप्तानी भी छीन ली गई, जिसके बाद दो हज़ार तेईस के वनडे विश्व कप को ध्यान में रखते हुए बी सी सी आई ने ओ डी आई की जिम्मेदारी Rohit शर्मा के कंधों पर दे दी है। आपको बता दें कि Rohit शर्मा ने I P L में मुंबई इंडियंस को पांच खिताब जिताए हैं और वहीं जब जब उनको भारतीय टीम की जिम्मेदारी मिली वहां भी उन्होंने बेहतरीन कप्तानी करते हुए भारतीय टीम को जीत दिलाई है, जिसके बाद कोहली से कप्तानी छीनकर बी सी सी आई ने उनको टी ट्वेंटी की कप्तानी के बाद ओ डी आई की भी जिम्मेदारी दे दी और वहीं इस जिम्मेदारी को मिलते ही Rohit शर्मा ने भारत की नई सनसनी कहे जाने वाले अनकैप्ड खिलाड़ी को साउथ अफ्रीका के खिलाफ होने वाले ओ डी आई सीरीज के लिए भारतीय टीम में शामिल करने वाले हैं। तो चलिए हम आपको बताते हैं कौन है वो खिलाड़ी, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है Rohit शर्मा और विराट कोहली में से बेहतरीन कप्तान कौन है? आप अपनी राय हमें नीचे दिए गए comment सेक्शन में comment करके जरूर बताइएगा। दोस्तों भारतीय टेस्ट टीम साउथ अफ्रीका में अपना पहला बेहतरीन आगाज कर चुकी है, जहां उसने पहले दिन का खेल खत्म होने तक मात्र तीन विकेट के नुकसान पर दो सौ तिहत्तर रनों का शानदार स्कोर खड़ा किया है और वहीं पूरे दिन धमाकेदार बल्लेबाजी करते हुए के एल राहुल ने जबरदस्त शतक जड़ा है और उनके इस शतक से पूरे क्रिकेट जगत में सनसनी मची हुई है, क्योंकि वसीम जाफर के बाद वो दूसरे ऐसे ओपनर हैं जिन्होंने साउथ अफ्रीका की धरती पर शतक लगाया हो। वहीं दोस्तों टेस्ट टीम के चयन के बाद भारतीय सिलेक्टर अब ओ डी आई टीम का भी चयन करने वाले हैं, जिसको अपनी चोट से रिकवर करते हुए Rohit शर्मा ही लीड करते नजर आएंगे। दोस्तों आपको बता दें कि मुंबई में हुए एक प्रैक्टिस सेशन के दौरान Rohit शर्मा चोटिल होकर साउथ अफ्रीका के खिलाफ होने वाली टेस्ट सीरीज से बाहर हो गए थे, लेकिन वहीं अमेरिका का रुख करते हुए वो ओ डी आई टीम में वापसी कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों वहीं दूसरी तरफ ऐसी खबर आ रही है कि घरेलू क्रिकेट में शानदार प्रदर्शन करने वाले युवा Shahrukh Khan को Rohit शर्मा अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। यह दोस्तों Shahrukh Khan के प्रदर्शन से प्रभावित होकर लोअर मिडिल ऑर्डर की समस्या को खत्म करने के लिए Rohit शर्मा साउथ अफ्रीका दौरे पर खेली जाने वाली ओ डी आई सीरीज के लिए Shahrukh Khan को भारतीय टीम में शामिल करवा सकते हैं। दोस्तों आपको बता दें कि Shahrukh Khan ने घरेलू टूर्नामेंट में शानदार प्रदर्शन किया है। विजय हज़ारे ट्रॉफी से पहले हुए सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में उन्होंने फाइनल में शानदार छक्का लगाकर अपनी टीम को जीत दिलाई थी। दोस्तों आपको बता दें कि उस मैच में तमिलनाडु को जीत के लिए एक बॉल पर छह रन की जरूरत थी और स्ट्राइक पर Shahrukh Khan मौजूद थे, जिन्होंने आखिरी गेंद पर छक्का लगाकर अपनी टीम को जीत दिलाई थी। और उसके बाद विजय हज़ारे ट्रॉफी में भी उन्होंने अपना शानदार प्रदर्शन जारी रखा और वहीं खेले गए सेमीफाइनल मुकाबले में उन्होंने उनतालीस गेंदों में ताबड़तोड़ उनासी रनों की पारी खेली थी। तो वहीं हिमाचल प्रदेश के खिलाफ उन्होंने मात्र इक्कीस गेंदों में धमाकेदार पारी खेली थी, जिसमें उन्होंने तीन चौके और इतने ही गगनचुंबी छक्के लगाए थे। उनके इस प्रदर्शन को देखते हुए ऐसा लग रहा है कि Rohit शर्मा उनको भारतीय टीम में शामिल करवा सकते हैं। दोस्तों आपको बता दें कि भारतीय टीम पिछले काफी समय से लोअर मिडल ऑर्डर की समस्या से परेशान है, क्योंकि इस जगह पर कोई भी बल्लेबाज अच्छी बल्लेबाजी नहीं कर पा रहा है, जिससे भारतीय टीम एक अच्छा स्कोर खड़ा करने में नाकाम रही है। और ऐसा लग रहा है कि Rohit शर्मा इस समय को खत्म करने के लिए टीम इंडिया की नई सनसनी Shahrukh Khan को साउथ अफ्रीका के खिलाफ ओ डी आई सीरीज के लिए शामिल कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको क्या लगता है, Shahrukh Khan साउथ अफ्रीका दौरे के लिए भारतीय टीम में शामिल हो सकते हैं या नहीं? अपनी राय हमें नीचे दिए गए comment सेक्शन में comment करके जरूर बताइएगा और ऐसी ही शानदार खबरों के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा।